कहते हैं कि हमारी जिंदेगी में घटनाओं का बहुत ही एहम रूल होता है कुछ घटनाएं बहुत अच्छी चाप छोड़ जाती है तो कुछ घटनाएं बहुत बुरी चाप छोड़ जाती है ऐसी ही कहानी संगम नगर रेलवे स्टेशन की है कुछ सैनिक अपने अपने सामान के साथ संगम नगर रेलवे स्टेशन पर कट्रा की ट्रेन का इंदजार कर रहे थे कि तभी एक ट्रेन होर्न मारते हुए संगम नगर रेलवे स्टेशन पर रुखती है उस ट्रेन में कोई भी नहीं बैठा हुआ था उस ट्रेन को देख विक्रम अपने दोस्त राज से कहता है भाई राज ये कैसी ट्रेन है ये ट्रेन तो बड़ी अजीब लग रही है इस ट्रेन में कोई भी नहीं बैठा है क्या हमारा इस ट्रेन में सफर करना सही होगा अरे भाई हमें तो अपनी मंजिल पर जाना है हमें अपने देश की सिवा करनी है अब चाहें कोई सीवी ट्रेन हो हमें जाना तो कट रही है वैसे भी ये ट्रेन भी कट रहा होकर ही जाएगी इसलिए हम इसमें ही सफर कर लेते हैं क्या पता हमारी कट्रा वाली ट्रेन कितनी देर में आए। उन दोनों की बाते सुनकर हसते हुए विकास बोलता है। विक्रम तुम एक सैनिक हो सैनिक और सैनिक यूँ इस तरह डरते हुए अच्छे नहीं लगते। सभी सिपाही उस ट्रेन में बैठ जाते हैं। और जैसे ही वो लोग बैठते हैं वो जैसे ही रेन अचानक चल पड़ती है। और सभी लोग कुछ देर तो शांत रहते हैं लेकिन कुछ समय बाद जब उन्हें भूक लगती है तब राज कहता है। बहुँ जोर से भूक लग रही है। यह गाड़ी रुकती है तो बाहर जाकर हम कुछ ना कुछ अपने लेकर आएंगे। सानिक गाड़ी रुकने का इंतजार करते हैं लेकिन गाड़ी रुकती है। और तेज रफ्तार में चलती ही रहती है यह देख उन सेनिकों को थोड़ी हैरानी होती है। और सभी सेनिक एकठा होकर आपस में बात करते हुए बोलते हैं अरे यह गाड़ी रुक क्यों नहीं रही है। भाई यह रस्ता कटरा नहीं जाता आखिरी यह ट्रेन कहां जा रही है। तुम सभी चिंता मत करो मैं अभी ड्राइवर के पास जाता हूँ और उसे थमका कर आता हूँ। हम भी तुमारे साथ चलेंगे। इतना कहकर सभी सैनिक एक साथ ट्रेन के अंदर ट्रेन ड्राइवर के पास पहुचते हैं जहां वह उन्हें आवाज लगाते रहते हैं लेकिन ट्रेन ड्राइवर उन सभी सिपाहियों का कोई जवाब नहीं देता। विक्रम अब ट्रेन ड्राइवर के पास जाता है और इसके कंधे पर जैसे ही हाथ रखता है वैसे ही ड्राइवर पीछे की तरफ पलड़ता है जहाँ इस ड्राइवर को देख सभी सैनिक डर के मारे दो कदम पीछे कर लेते हैं क्योंकि वह ड्राइवर को मामूली ड्राइवर वही बूतिया ड्रैवर था को आवा दकार था हिस्ता है, पाही आ जाते हैं और उनमें से एक भूतिया से पाही सभी स्यनिकों को कहता है तुम सभी स्यनिक चिंता मत करो हम तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे हमें बस तुम्हारी मदद चाहिए हमारी मदद? बला हम एक इनसान तुम्हारी मदद कैसे कर सकते हैं तुम भी तो एक भूतिया सानिक हो तुम अपनी भूतिया शक्ती से खुद की मदद खुद कर सकते हो नहीं हम अपनी मदद नहीं कर सकती हैं क्योंकि आज से छे महीने पहले की बात है मैं विशाल अपने सैनिक टुकडी के साथ इसी ट्रेन से सफर कर रहा था कि तभी इस ट्रेन के उपर कुछ आतंकियों ने हमला कर दिया क्योंकि उस समय हम खुद अपने घरों से बॉडर पर जा रहे थे इसलिए हम लोग हत्यार से नहत्ते हो रखे थे हमारे पास हत्यार के तौर पर हमारी सुरक्षा के लिए सिर्फ और सिर्फ हम सभी के पास एक बंदूप थी लेकिन उन आतंगवादियों के पास हम से जादा गोला बारूत थे इसलिए उन लोगों ने इस आखरी ट्रेन को ब्लास्ट कर दिया उस दिन ब्लास्ट में उन आतंगवादियों के साथ साथ हम मर तो गए लेकिन मरने के बाद हम सभी ने कसम खा ली कि हम आतंगवादियों को अच्छे से सबक सिखाएंगे लेकिन सबक सिखाने के लिए हमें स्ट्रेंज से बाहर जाने की आऊशक्ता है लेकिन हम स्ट्रेंज से बाहर नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास शरीर में ही है हम लोग अंधेरे में मरे थे इसलिए हम लोग अगर उजाले में गए तो हम लोग जल कर खाक हो जाएंगे इसलिए हमें तुम हरी जरूरत है तुम जहां जा रहे हो उसके विपरित श्रीनगर बॉडर पर आतंकियों ने अपना कबजा किया हुआ है इसलिए हम तुम है वहां ले जा रहे हैं तुम उधर अपना बल दिखा कर उस जगा को आजाद कर वालो मेरे भाई उस भूतिया सिपाही की बाते सुनकर सभी सैनिकों की आँखों में आसुआ आ जाते हैं और सभी सैनिक कहते हैं हम अपने देश और भारत माता के लिए अपनी जान भी देने को तयार हैं जब तुम भूतिया सिपाही बनकर हमारी मदद मांग सकते हो तो हम एक जिन्दा वजूद बनकर उन आतंगवादियों को अच्छा सबक सिखाएंगे इतना कहकर सभी सैनिक उन भूतिया सिपाहीों के साथ मिलकर श्री नगर के बॉर्डर पर जाते हैं और आतंगवादियों की टुकडी को धूल चटा देते हैं आतंगवादियों के जंडे को गिरा कर वो अपने देश हिंदुस्तान का जंडा लहरा देते हैं और इस तरह या देख उन भूतिया सिपाहीों को बहुत अच्छा लगता है साथ ही वह भूतिया सिपाही अब उन सैनिकों को उनकी मंजल तक पहुँचा देते हैं और इस तरह पूरे देश में उन सिपाहियों के साथ साथ उन भूतिया सिपाहियों का भी नाम हो जाता है। पर मिलने आओ, हम तुम्हें लेने आ रहे हैं, आज रात दस बजे कि तुम्हारी ट्रेन है, मैं आशा करता हूँ कि तुम वहाँ पर मौजूद रहोगे। पर तुम हो कौन, तुम मुझे इस तरह क्यों बला रहे हो। अगर तुम समय से आ जाते हो, तो शायद तुम्हारा देश बच जाए, लेकिन अगर तुम ज़रा सबी देर करो, तो तुम्हारे देश को हम बचा नहीं पाएंगे और तुम भी नहीं बचा पाओगे। और इसके जिमेदार कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ तुम रहोगे, तुम। हलो, हलो, हलो कौन? विक्रम कुछ बोल पाता कि तभी अन्नोन परसन का कॉल कर जाता है, और तुरंत राज और विशाल को कांफरेंस कॉल करता है, और उन दोनों से विक्रम कहता है। राज, मेरे पास एक अन्नोन कॉल आया था, और वो मुझसे कह रहा था कि अगर मैं रात के दस बजे संगम नगर स्टेशन पर नहीं आया, तो हमारा देश नहीं बचेगा। कैसी बात कर रहा है तु विक्रम, तेरे पास भी ये फोन आया था, तेरे पास का क्या मतलब, इसका मतलब तेरे पास भी आया था, राज और विक्रम तुम दोनों के पास ही नहीं बलकि सेम कॉल मेरे पास भी आया था, आखिर इन कॉल्स के पीछे क्या राज है, इसका पता तो हमें संगम नगर स्टेशन पर ही लगेगा आज रात हम सब को संगम नगर स्टेशन पर जाना ही होगा संगम नगर स्टेशन पर जाकर पता लगाते हैं इस तरह तीनों अपना अपना समान पैक करते हैं और आत 9 बजे संगमनग स्टेशन पर खड़े हो जाते हैं तभी अगले घंटे बाद गाड़ी हॉन मारते हुए आती है जैसी वह गाड़ी आती है वैसे ही उस्टेशन पर तेज तेज हवाय चलने लगती है चांद की रोशनी उन तीनों पर पढ़ जाती है साथ ही भेडिये की आवाज भी आने लगती है यह देख सभी को अंदाजा लग शुका था यह गाड़ी कोई मामूली गाड़ी नहीं बलकि यह वही गाड़ी है जिसने पिछली बार इन लोगों को श्री नगर छोड़ा था और जैसे ही गाड़ी रुखती है वैसे ही टीनों उस गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं और अचानक ही गाड़ी तेज स्पीड में चलने लगती है गाड़ी की इतनी तेज रफतार को देख विक्रम बोलता है मेरे सैनिक भाईयो कै इस गाड़ी में तुम हो अगर तुम इस गाड़ी में हो तो तुम हमारे सामने आना होगा तुम हमारे सामने आओ और जब हमें सब कुछ पता ही है तो छुपकर क्या फायदा हमारे सैनिक भाईओ आखिर तुम भी हमारी तरह हो हम लोगों से छुपकर क्या फायदा उन दोनों की बाते सुनकर वहाँ पर कुट्टे और भेड़े की भूकनी की आवाज आ जाती है और अचाने की ट्रेन की सारी लाइटे ओन ओफ होने लगती है जदे एक विशाल बोलता है बाई मुझे नहीं लगता है कि ये हमारे सैनिक भाई है अगर ये हमारे सैनिक भाई होते इतना कहने पर हमारे सामने आ गए होते लेकिन देखो हम लोगों ने उन्हें कितनी आवाज दी पर इन्होंने तो सुना ही ने वह हमारे सामने आई नहीं रहे बलकि हमें डराने की कोशिच कर रहे विशाल की वाते सुनकर वहाँ पर किसी के जोर-जोर से हसने की आवाज आने लग गई हाहाहाँ उनकी आवाज सुनकर विक्रम अपने निडर और भारी आवाज में कौन हो तुम और इस तर हमें डरा क्यों रहा है हो तुम, क्या जयता ना चाहते हो तुम, कि हम भारतिय सैनिक तुमसे डर जाएंगे, ऐसा कभी नहीं हो सकता, तु हमारा कुछ नहीं बिगार सकता, और तेरा सैनिक दोस्त बिलकुल सही कह रहा था, कि हम तेरे मरे हुए दोस्त बिलकुल नह तुम लोग के अंदर नहीं है। अजी तुम लोग आज के तारिक में भले एक भूध बन गयों, लेकिन आज भी तुम हम से नहीं जीत पाओगे। उसकी अबाद सुनते ही भूतिया आतंकी सामने आते हैं और अपनी भूतिया शक्ती से उन्हें हवा में उल्टा लटका देते हैं कि तभी तीनों भूतिया से निक उस ट्रेन में आ जाते हैं और अपनी शक्ती से आतंकियों से लड़ाई करने लगते हैं कोई किसी के उपर आग का गोला फेका तो कोई किसी के उपर छूरा चाकू ऐसे ही उन भूतों के बीच अंधाधून लड़ाई होती है और उस लड़ाई में तीसरा आतंकी बोलता है या ट्रेन अगले स्टीशन पर उतरेगी और इस टीशन पर भारी तादाद में लोग है और साथ ही वहाँ पर बम भी रखे हुए थे अगर तुम अपने देश के लोगों को बचा सकते हो तो बचा लो क्योंकि हम अपनी शक्ती से उस बम को फोड़ने वाले हैं तुम ऐसा कुछ नहीं कर सकते या मत भूलो कि तुमसे ज़ादा शक्ती हम सिपाहियों में अगर हम तीनो भूतिया सिपाही चाहे तो तुम लोगों को एक जटके में तब़ाह कर सकते हैं और हम तुम्हें तडपा तडपा कर मारेंगे इस से लड़ाई करने से कुछ नहीं होगा मिरे भूतिया सैनिक्स भाईयों तुम तीनो इनको देखो और हम अगले स्टेशन पर जाकर बम्ट डिफ्यूज करते हैं विकर्म की बाद से सबी लोग सहमत हो जाते हैं और जैसी अगले स्टेशन पर गाड़ी रुखती है वसी वह तीनों सिपाही स्टेशन पर जाते हैं और बम डिफ्यूज करते हैं क्योंकि भूतिया सैनिक के साथ साथ भूतिया आतंकी भी नहीं निकल सकते थे इसलिए वो लोग बाहर रोशनी में नहीं जा सके हैं और जब वो तीनों सिपाही ट्रेन के अंदर वापस आते हैं तब उनके सामने वो तीनों भूतिया सिपाही उन आतंकीयों को एक साथ अपनी शक्तियों से तबाह कर देते हैं या देख उन सभी सैनिकों को शकून मिलता है और एक बार वा तीनों उन भूतिया सैनिकों से कहते हैं एक बार फिर से तहे दिल से तुम्हारा शुकरिया क्योंकि इस बार भी तुम तीनों ने हमारे देश को बचाने के लिए जी जान लगा दी नहीं नहीं धन्यवाद हमें तुम्हारा करना चाहिए ना के तुम्हें हमारा हमारा तो फर्ज है इन आतंकियों को रोकने का लेकिन हम इस ट्रेंज से नहीं निकल सकते इसलिए मेंड रोल तो तुम तीनों का है इस तरह एक बार और वो टीनो सैनिक अपने घर चल ले जाते हैं वहीं दूसरी तरह भूत या इसी पाही भी उस ट्रेन के साथ गायब हो जाते हैं कट्रा स्टेशन पर खड़े सैकडो जन ट्रेन के आने का इंतजार कर रहे होते हैं किरावल पिंडी एक्सप्रेस ट्रेन पटरी पर आकर रुकती है सभी जन उस ट्रेन में चट जाते हैं कुछी देर के बाद ट्रेन चलना शुरू हो जाती है किसी को खबर न थी कि ट्रेन में कुछ गुसपैटियों का बड़ा दल गुसाया है उसी बीच चमन और मंगेस नाम के दो शक्स बाद करते हुए कहते हैं कुछी देर की दूरी है उसके बाद ये ट्रेन इक पड़े धमाके के साथ धूल में मिल जाएगा अरे धी में बोल जमन अगर ट्रेन में सवार यात्यों के कानों में सवार की बनक लग गई तो बगड़ मत जाएगी और हमारे सारे मैनत पर पानी पर जाएगा जैसे जैसे ट्रेन आगे की ओर बढ़ती है टूपते सूरज के साथ सांच की बेला रात में बदल जाती है सीट पर बैठे सभी आतरी नीद में उंगते हुए सो जाते है कुछ पलपा जैसे उनकी आँख खुलती है तो उनके अर्दगर्द कुछ पैठियों का बड़ा दल बंदू के ताने खड़ा होता है ट्रेन में सवार एक तमपती जिसका नाम श्रिया और नरेंद्र था कहते हैं अहाँ नरेंद्र ये सब क्या है छोड़ दो मेरे नरेंद्र को हमने तुम सभी का क्या मिगाड़ा है अखिर तुम क्या चाहते हो एसा कहते वे गुसपैटिया मंगीश कई मासुमों को मार कर उन्हे लहुलूहान कर देता है फिर वह नरिंडर के माते पर बंदू काने कहता है अगी मरने की बारी इस मजनू की है फिर आएगी इस लैला की बारी हाहा अरे दरिंदो दिकार है तुम सभी पर जो एक निहते पर इतना जन बेड़े हो बुजदिल हो तुम सब अरे मंगेस देख ये तितलियां कैसे फड़वरा रही है अरे चिंता मत कर मेरी लेला तेरे मजनू के मरने के बाद हम तेरा खयाल रखेंगे तु है तुम पर तुम जैसे बुजदिल छिकर वार करते हो ये सुनकर चमन बेरहमी से श्रिया के बाल पकड़कर उसे ट्रेन से बाहर धकेलने वाला होता है कि अचानक ट्रेन का फाटापंद हो जाता है और सभी बतियां जलने बुजने लगती हैं जिसके साथ कुछ भूतिया सेपाई अपनी बंदू के लिए वहां प्रकट होते हैं और कहते हैं तुम आतन की पीचे बार करने की आदत से बाज नहीं आओगे ना अब हम तुमें भी खाक में मिला देंगे जैसे कुछ साल पहले हमने तुमारे देश के दरिंदो को दूल चटाई थी बुधिया सिपाही को अपने सामने खड़ा देखकर उस पैचियों के पाउँ पीचे की और सरकने लगता है खौफ के मारे उनका चेहरा पीला पड़ जाता है तभी वकप कपाते सोर में कहते हैं मैं कहता हूँ रुक जाओ आगे मत बढ़ना बढ़ना इस बंदूक की सभी गोलियां तुमारे सीने में दाग दूँगा अरे तो फिर सोच क्यों रहे हो आगे बढ़ो और बून डालो हमें तुमारे इन गोलियों का भूतिया सिपाही पर कोई असर नहीं होने वाला सभी भूतिया सिपाही एक साथ को इस पैचों की और तेजी से बढ़ने लगते हैं या देकर दरिंदो का दल खौफ के मारे पीछे की और सरकने लगता है तुम दरिंदों ने हमारे देश के मसूमों का खून बहाया है इसकी कीमा तुमें अपनी जान देकर चुकानी पड़ेगी अपनी जान के बचाओं में चमन और मंगेश भूतों पर गूलिया चरा लेलते हैं बावजूद इसके फूतों पर इसका कुई असर नहीं होता खिस्याय हुए भूतों की आँखे खून के समान एकदम लाल हो जाती है और वो अपने पैने नाखून उनके पेट में गाल कर उन्हेतार बगार देते हैं जो भी भारत देश की जंता पर वार करेंगे ये भारत के भूतिया लाल उनका शेकार करेंगे अभी दरिंदों की सांसे ही ठमी थी कि कुछ भारत देश के विरोधी भूतिया सिपाहियों का दल अपनी भूतहा हसी से च्वेइन में एक बार च्वेइन के हर भोगी में को हराम मचाने लगते हैं तुम्हारे हमारे साथियों को मार गिराया अब हमारा सामना कैसे करोगे कुछ याद आया अरे तुम्हें कैसे भूल सकते हैं तुम भूत या दरिंदों को देखो कैसे हम तुम्हारी आगों के सामने तुम्हारे देश के इन लोगों को फार खौएंगे वैसे भी मैं और कफार कईदनों से भूके हैं अब तो ये सबी हम भूतों के भूका कार बनेंगे आकर ये सब क्या चल रहा है भूतों का या दोनों दल किस बारे में बात कर रहा है मैं बताता हूँ ये बात कुछ बरस पहले की है मैं और मेरा दोस्त करमदी कट्रा के इसी स्टीशन पर खड़े थे ओम मनजीत मेरे यारा तेखरावल पिंडी ट्रेन आ गई चल इसी में चड़ जाते हैं ये पठान कोट होते हुए जाती है दोनों सिपाही ट्रेन में सवार हो जाते हैं मगर उने एकदम सामने दो खुस पैठिये जिनका नाम कफार और जफर था पैठे हुए थे करमदी चरा इनके चेहरे और हावाव तो दे कुछ गरबर लती है आई आरा मुझे भी उनके भीतर से बहरूपिये की बुआ रही है इसके बाद दोनों सिपाही बना कुछ सोचे उन पर बंदूग तान देते हैं सच बताओ कौन हो तुम दोनों तुमने हमें पैचान तो लिया मगर अपसोस की अब बड़ी देर हो चुकी है इस ट्रेन के हर बोगी में बॉम लगे हुए है बस चंद पलो की देरी है उसके बाद सभी के चिथड़े उड़े जाएंगे करम जी समय बहुत कम है इन दरिंदों को मैं देखता हूँ तु जाकर बोगी में बैठे लोगों को इत्तला कर दे कि ट्रेन में बॉम है दोनों सिपाई ट्रेन में सवार लोगों को समय रहते बचा लेते हैं देखते ही देखते ट्रेन एकदम खाली हो जाती है मगर बतकिस्मती से पदेश भक्त सिपाई बॉम के चपेट में आकर अपनी जान से हान दो बैटे हैं बगर देश के प्रती फर्च उन्हें मुक्त नहीं होने देती और वो भूत बन जाते हैं पिछले बार हमने जो गल्ती की थी उसे इस बार बिलकुल नहीं दोराएंगे इस बार हम तुम दरिंदो की आँखे नोच कर दम लेंगे ताके फिर कभी भावी बमिश्च में कोई भी दूसरा देश बारत से बेढ़ने के पहले लाक बार सोचे ये कहते वे दोनों भूतिया सिपाही एक सूरदार बैर श्रीन की चमीन में गार देते हैं वहीं दूसरी ओर से भूतिया दरिंदो का दल भी बढ़ चड़ कर वार करता है वावजूद इसके वह भूतिया सिपाही के आगे फीके पढ़ने लगते हैं और अंत में भूतिया सिपाही उनकी आँखे निकाल लेता है इसी के साथ भूतिया दरंदो का दल सदा के लिए खाक में मिल जाता है भानुगड स्टेशन पर ट्रेन की आवाज आती है सभी यात्री स्टेशन पर ट्रेन का इंदजार कर रहे थे गाड़ी हॉन की आवाज देती वे स्टेशन पर रुख जाते है गाड़ी को देख सभी लोग खुश हो जाते हैं और खुशी से अपने अपने डिपे में चढ़कर अपनी सीट पर बैट जाते हैं और उन्ही यात्रियों में से चार दोस्त शेकर, नेहा, विपल, नीरज, चारों दोस्त हसी मजा करते हुए सफर कर रहे थे अरे नेहा, देख तो तेरा आशिक तेरे पीछे कैसे डोल रहा है ओ शाट आप नीरज, तुम भी ना नजानी कैसी बात करते हुँ, यहाँ भला मेरा आशिक कौन है अरे हमारा शेकर, वही तो है तरा आशिक ओ विपल, तुम भी ना इस तरा सभी हसने लगते हैं कि तो भी अचानक ट्रेन रुख जाते हैं और अचानक ट्रेन के रुखने पर सभी लोग थोड़े हैरान हो जाते हैं और आपस में बात करते हुए कहते हैं अरे यह ट्रेन अचानक क्यो रुख गई पता नहीं पर रुखी भी कहा है लेकिन ट्रेन को रुके हुए दो घंटे हो चुके और वह ट्रेन अभी तक चली ही नहीं थी या देख एक बार फिर से ट्रेन में लोगों की बीच बुद्बुता हट चुरू हो गएगी सभी पेसेंजर आपस में बात करने लग गए अरे भाईया हमका तो डर लागे है अरे दू घंटा से उपर हो गया लेकिन ट्रेन अभी तक ना ही चली है बोले तो तुम बिल्कुल सही रही हो बहिन अरे हम सभी लोगन को या तो टीटी से पतियावे के चाही ना ही तो टेरेक्टे ड्राइबर से पात करे के पड़ी उन सभी पेसेंजर को आपस में बात करता हु देख निहा सभी को शांत करवाते हुए कहती है अरे आप सभी लोग शांत हो जाईए कभी-कभी सिग्नल में प्रॉब्लम हो जाती है और इस प्रॉब्लम को सॉट आउट करने में घंटों लग जाते हैं इसलिए आप लोग शांती बनाए रखिए तुई तो टीसी लग रह देख निए ते कि तभी भेड़े की आवाज आने लगती है और सामने से एक ट्रेन होरन मारते हुए सभी को आते हुए दिखाई देती है या देख सभी पेसिंजर बहुत डर जाते हैं और डर के मारे धीरे-धीरे करके गाड़ी से उतरने लगते हैं लेकिन जो भी गाड़ से नीचे उतरता है वो सीधे मौत के घाट उतार जिया जाता है लेकिन सवाल तो ये पैदा होता है कि उन लोगों को मार कौन रहा था क्योंकि गाड़ी को जंगल के बीच यो बीच रुके हुए दो घंटे से साधा हो गया थे आखिर कौन है जो लोगों को इस तरह से मार र रही थी या देख नेहा और विपुल के होश हवास उड़ जाते हैं विपुल जो मैं देख रही हूँ क्या तुम भी वो देख रही हो हाँ नेहा जो तुम देख रही हो वही मैं भी देख रहा हूँ इसका मतल जो भी पेसंजर उतर रहा है उनको कोई और नहीं बलकि ये भ और वरवशनी कोई मामूली रौशनी नहीं बलकि ट्रेन की लाइट थी उनके सामने एक ट्रेन आ रही थी वो खुद को बचाने के लिए जल्दी जल्दी ट्रेन पर चड़ जाते हैं लेकिन अपसोस की बात है कि विपुल का एक पैर कड़ जाता है बिचारा विपुल दर्द में तड़ता हुआ पैसंजर के पाज आता है और नेहा के साथ सारी बात बता देता है या सारी बात सुनकर ट्रेन में अफरा तफरी मचाती है और लोग इधर-उधर भागने लगते हैं उन सभी लोगों को भागता हुआ देक शेखर बोलता है हम लोगों को एक जुट होना तब तो और वैसे भी ये दो भूतिया ट्रेन है इन भूतिया ट्रेन में हम इंसान कैसे पच सकते हैं और हम इन भूतों से कैसे लरेंगे पेसंजस ये सवाल करी रहते कि तभी वहाँ पर दो भूतिया सिपाही आ जाते हैं और सभी से कहते हैं आप सभी लोग चिंता मत कीजिए, आप सभी लोगों को हुन सुरक्षित आपके अगले स्टेशन पर छोड़ देंगे, लेकिन आप से अनुरोध है कि आप इस ट्रेन से नीचे ना उत्रें, क्योंकि जो भी इस ट्रेन से नीचे उत्रेगा, वो धरती पर नहीं सीधे नर्क मे जाएगा, क्योंकि यह रस्ता कोई मामूली रस्ता नहीं, बलकि नर्क का द्वार खोलता है। वो तो भगवान का शुक्र है कि उन्होंने हमारे ही ट्रेन से इनका ब्लास्ट करवा दिया इससे हम तो मर गए लेकिन हमने अपने देश को बचा लिया अब तुम सब चिंता मत करना आराम से जब तक ट्रेन चालू नहीं हो जाती तब तक इसी ट्रेन में रहना सभी पेसेंजर उन भूतिया सी बाहियों की बातमाल लेते हैं और तब तक उस ट्रेन के अंदर ही रहते हैं चब तक ट्रेन चालू नहीं हो जाती ट्रेन की खिड़की से बाहर के नजारे अजीब वो गरीब देखने को मिल रहे हैं कभी लाल रंकी लाइट जल रही थी, तो कभी पीले रंकी रोचनी आ थी। यह सब देख यात्रियों के मन में एक गहरा हाफ पैट गया था। जैसे टैसे उन लोगों ने वो रात गुजार ली और सुबा के 6 बजे ही ट्रेन चालू हो गए। सुभाश नगर जाने वाली ट्रेन रंजी पूल स्टेशन पर रुखती है, वहाँ पर सभी पेसिंजर अपनी अपनी सीट पर बैट जाते हैं, और ऐसे ही कुछ समय में ट्रेन चल पड़ती है, सभी पेसिंजर आपस में हसीठी टोली कर रहे थे, कि तब ही वहाँ पर किसी के जोर जोर से हसने की आवाज आती है, उसकी आवाज को सुनकर सभी पेसिंजर एक डम शान्त पड़ जाते हैं, और गौर से उस आवाज को सुनने लगते हैं, लेकिन उनके शान्त होने पर वह आवाज आती ही नहीं है, या देख उन पेसिंजर से करन कहता है, ये ये आवाज किसी थी ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे इस ट्रेन में कोई जोर-जोर से हस रहा हो हाँ हाँ हमें भी ये आवाज आई है लेकिन अभी तक हम शान्त हो गए है तो ये आवाज भी शान्त हो गई है आखिर यहाँ पर इतनी भयानक हासी कौन हस रहा है सभी लोग आपस में बात कर उस लड़की का यह रूप देखर और उसकी अबात सुनकर सभी लोग के पसीने छूड़ जाते हैं और उन्हीं लोगों में से एक विनीता नाम की लड़की उस लड़की से कहती है तुम कौन हो और कौन तुमारे रास्ते में आ रहा है जिसे तुम मौत के घाट उतार दोगी उसकी बाते सुन हुआ हवा में उड़ती हुई लड़की नीचे शांत बैठ जाती है और अपनी लाल आखों में आसू लिये विनीता से कहती है मेरी शादी मेरे सिपाही से करवा दो मेरे सिपाही ट्रेन की दूसरी बोगी में है हम दोनों को अलग कर दिया गया है यदि हम दोनों की शादी हो गई तो हम दोनों यहां से मुक्त हो जाएंगे अगर कौन हो तुम और तुम्हारा सिपाही दूसरी बोगी में कैसे बताती हूँ, सब कुछ बताती हूँ सुभाश नकर जाने वाली ट्रेन में कंचना अपने प्रेमी सुमित का इनकेजार कर रही थी सुमित कोई मामूली इंसान नहीं बलकि एक फौजी था कंचना फौजी से बेहत प्यार करती थी और ऐसे ही जब सुमित उस ट्रेन में चड़ता है, वैसे ही कंचना की फैमिली में ही ट्रेन में आ जाती है और दोनों को एक साथ देख, लड़की का भाई उन दोनों से कहता है तुम दोनों ने अगर एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ो तो मा तुम्हें यहीं मार कर इसी ट्रेन में दफन कर दूँगा नहीं भाईया हम दोने एक दूसरे से जुधा नहीं हो सकते हैं क्योंकि हम दोनों ने एक दूसरे से बेहत प्यार किया है हाँ भाया आखिर आप सुमित को अपनाना क्यों नहीं चाहते आखिर क्या खराबी है सुमित में देखिए ये तो एक फौजी भी है फौजी है तो क्या हुआ इसे बस मेरी बेहन ही नजर आ रही है और जो मेरी बेहन को देखेगा मैं उसकी आँखे नोच लूँगा वह इस देश का फौजी हो या कोई और बहिया जिस तरह आप अपनी बहन से प्यार करते हैं, उसी तरह मैं भी आपकी बहन से प्यार करता हूँ, जो आपकी बहन से सबसे ज़ादा प्यार करता है, वो कोई और नहीं, बलकि मैं सुमित भारतवाज हूँ, तो मुझसे जवान लाता है, आज मैं तेरी चमड़ी उधेर इस तरह कंचन का भाई सुमित को बेहरमी से पीटने लगता है क्योंकि सुमित कंचना से प्यार करता था इसलिए वह कंचना के भाई को हाथ भी नहीं लगाता वरनागर सुमित चाहता तो वह कंचना के भाई को दो पल में धेर कर सकता था लेकिन उसने ऐसा नहीं किया और इसी तक मुझे समझा ही नहीं, आपको आज तक मेरी पसंद का पता ही नहीं चला, आज मैं अपनी पसंद के साथ जा रही हूँ, मेरी इच्छा अधूरी रहे गई, लेकिन मैं अपनी इच्छा पूरी करने वापस जरूर आऊंगी, और हाँ, मैं तब तक यहां से नहीं जाऊंगी जब तक मैं सुमित से शादी ना कर लो इतना बोलकर कंचना अपनी गर्दन काट लेती है और वो मर जाती है या देख सुमित तडपते हुए कंचना के भाई से कहता है तुम्हारी वज़ा से मेरी कंचना मर गई और मेरे जीने की वज़ा खतम हो गई लेकिन तुम सभी याद रखना मैं और कंचना यहां से कहीं नहीं जाएंगे आज हम अपना शरीर तो छोड़ कर जा रहे हैं लेकिन हमारी रूह इसी ट्रेन में भटकती रहेगी इतना कहकर सुमित अपने आपको गोली मार लेता है और वह फोजी की ड्रिस में ही मर जाता है उन दोनों की लाश देख कंचना का भाई से उसका दोस्त सोहन बोलता है अरे कंचना के भाई मैं तो कहता हूँ कि इन दोनों को अलग-अलग इस ट्रेन की बोगी में जला दो क्योंकि इन लोगों ने जैसी कमिटमेंट कर रखी थी या मरने के बाद भी जाएंगे नहीं क्या पता वापस आ जाए क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि मरते समय जो इनसान जिस बाद का ऐलान कर जाता है वो अपनी इच्छा पूरी किये बिना वहां से या कहीं से भी नहीं निकलता उसकी बातों को मद्दे नज़र रखते हुए कंचना का भाई और सोहन दोनों को अलग-अलग बोगी में छोड़ देते हैं और उस ट्रेन को आग लगा देते हैं जिसके बाद उस ट्रेन को पंडित से बंधवा देते हैं इस तरह मैं और मेरा सिपाही हम दोनों अलग हो गए अगर आप लोग मेरी शादी मेरे देशभक्त सिपाही से करवा देंगे तो हम दोनों अजाद हो जाएंगे उस लड़की के बाद सुनकर सभी पेसिंजर की आँखों में आसू आ जाते हैं इसके बाद सभी पेसिंजर उससे बोलते हैं मैं तुम्हारी शादी करवाऊंगा लेकिन जब तुम दोनों इस दो अलग अलग ट्रेन की बोगी में बंधे हुए हो तो तुम दोनों एक कैसे हो सकते हो इन दो बोगीों के बीच में एक छोटा सा तावीज है जिसके बाद पेसिंजर उस तावीज को निकाल कर फेक देते हैं और इस तरह दूसरे बोगी में से भूतिया देश भक्त सिपाही आजाद होकर अपनी प्रेमी का कंचना के पास आ जाता है और कंचना भी उस लड़की का शरीर छोड़ देती है जिसके बाद पेसिंजर उन दोनों की शादी करवा देते हैं और इस तरह वह दोनों उस ट्रेन को छुड़कर हमेशा हमेशा के लिए चले जाते हैं बैभाव विशाल के साथ अपने फौजी ड्रेस में रंजनपूर गाउं के स्टेशन पर खाड़ा था उस अनांस्मेंट को सुनकर विशाल वैभाव से कहता है अरे बाई मुझे तो किसी दिन वो लड़की मिल गई ना तो मैं तो इससे शादी कर लूँगा जार इसकी आवाज से तो मुझे प्यार हो गया है अच्छा ठीक है बाबा तो उससे शादी घर लेना लेकिन अभी गाड़ी आने दे वारना हम अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच पाएंगे दोनों आपस में बात कर रहे थे कि तब ही वहाँ पर ट्रेन आ जाती है जिसके उपर खून के छीटे लगे हो थे देख विशाल से कहता है विशाल ये देख ट्रेन पर खून के छीटे हैं अरे तुने वो न्यूज नहीं पड़ी थी क्या अभी कुछ दिनों पहले ही तो आई थी वह मौत कैसे हुई ये आज तक किसी को नहीं मालूम चला और तब से ये ट्रेन बंधी पड़ी थी अभी इसे दोबारा चालू कर दिया गया है हो सकता है कि इस ट्रेन की सफाई नहीं हुई होगी तब ही इस ट्रेन पर फूर्ट के छीटे हैं फिर अभी चलो यहां से वह दोनों अपना अपना समान उठाते हैं और उस ट्रेन पर चड़ जाते हैं कुछी समय बाद ट्रेन में एक बार और एक फीमेल वोईस के एनाउंस्मेंट होती है सभी याद्रियों से अनुरोध है कि वो रात नौ बजे के बाद ना जा गए विशाल देखना यह एनाउंस्मेंट वाली क्या बोल रही है रात नौ बजे आगे ना बढ़ें चुप चाप सो जाएं और अगर हम लोग नहीं सो पाएं और हमें नीन नहीं आई तो हमारा क्या होगा यार तरीक इतनी फटती है इसलिए डरो मत कोई भी हमें कुछ नहीं करेगा विशाल मैं भी यह आशा करता हूँ कि हमें कोई कुछ ना करे दोनों आपस में बात करी रहे था कि तभी ट्रेन एक जटके से स्टार्ट हो जाती है और धीरे धीरे गाड़ी आगया बंढ़ी शुरू हो जाती है ऐसे रात के आट बच गया और उस गाड़ी में अब सब पेसेंजर सो गए थे बैभा और विशाल भी सोने जा रहे थे कुछी समयवाद बैभा विशाल सो भी जाता है यह कि तभी बैभा के कांगों तक गोलिया चलने की आवाज आती है गोलियों के चलने की आवाज के साथ ही बैभाव की अंसर फुल जाती है जब वह ट्रेन की शट पर एक साय को देखता है तो वह देखता है कि वह साया भागते हुए बात्रूम की तरफ चले जाता है यह देख वैभाव विशाल को उठाता है विशाल मैंने अभी कुछ नहीं विशाल मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मेरे कानों तक गोलियों की आवाज भी आई है और ऐसा लग रहा है कि दूसरे डिबबे में कोई मतलब किसी के सीने पर गोली उतार दिया हूँ चल मैं तेरी बात माल लेता हूँ, हम दूसरे डबे में जा रहे हैं, लेकिन अगर वहाँ कुछ नहीं हुआ ना, तब मैं तेरे सीने में बोलिया उतार दूँगा, याद रखियो तू हाँ, ठीक है, इतना कहकर वैभो और विशाल दोने ही दूसरे डिबे की और जाने लगते हैं, उन्हीं वहाँ पर कोई दिखाई नहीं देता, या देख विशाल वैभो को कहता है, देख लिया ना, हुई नहीं है ना, तू कुछ भी याद वैभो पता नहीं कैसी-कैसी बहकी- इतना कहकर विशाल और बैभव दोनों वापस अपने अपार्टमेंट की तरफ पड़ते हैं अभी उनके कानों तक एक आवाज आती है हमें बचालो हमें बचालो इन आहां तंकियों से इन लोगों से इस ट्रेंड के उपर कभजा किया हुगा है आवाज के साथ साथ आचानक बूलिया चलने की आवाज भी दोनों पीछे मुड़ते लेकिन उनके पीछे पोई नहीं रहता याद एक विशाल को भी अब विश्वास हो जाता है कि उस ट्रेंड में उन दोनों और पैसिंजर के अलावा कोई और भी है वह डरते हुए तुसरे डिबबे की तरफ आगे जा रहे थे कि तभी उनके सामने भूतिया सिपाही आ जाता है और बैवहों और विशाल से कहता है आखिर तुम लोग यहां पर आईए गए हम लोगों को ना जाने तुमारा कब से इतिजार था आज वातीन आगया जब तुम हमारी मौत का बदला लोगे बदला कैसा बदला आज से कुछ साल पहले की बात है इस डिबे में पेसिंजर्स के साथ साथ कुछ फौजी भी थे और हम फौजी अपने पेसिंजर्स की रुच्छा कर रहे थे कि तभी आतकवादी इस डिबे पर कपशा करने पे हैं जब हम लोग उनसे बार विवाज शुरू किये तब हमने उनसे कहा तुम्हारी सरकार के पास हमारा एकातंकी सोहेव है अगर तुम लोगों ने सोहेव को नहीं छोड़ा तो हम इस ट्रेन में मौजूद सभी पेसिंजर्स को मौत के घाट उतार देंगे और तुम्हें तुम्हारा भगवान भी नहीं बचा पाएगा हमारा क्या है हम तो अल्ल अब हम सब तुम देचवासियों का क्या करते हैं इतना कहकर वह आतंकी एक पेसिंजर का करा देटा है यह देखना चाहते हुए अब सरकार को सवयब को आजाद करना पड़ता है लेकिन जैसे ही सवयब आजारोकर अपने पेश पूंचता है वह से इसी तरह से मजूद हम अच्छा सबक सिखाओ ठीक है हम आपको आजाद करवाने हैं लास्ट डिपे में ही सभी की लाशे रखी हुई है तुम जाकर हमारी अस्तियों को नदी में बहा दो जैसे जैसे हो सेनी भोलते हैं वो दोनों सिपाही वैसा वैसा करते हैं जिसके बाद वो दोनों अपने गु अपना सेलफोन उठाते हैं और अपने हेड राज को कॉल करते हुए बोलते हैं सर हमारी आर्मी पाकिस्तानी आर्मी के आगे जादा देर तक नहीं रुख पाई गी क्योंकि इन लोगों ने अचानक ही हमारे कैंप पर ब्लास्ट कर भिया है और इस वज़ा से हम लड़ने मे असमर्थ है लेकिन कैप्टन विने आपकी लोकेशन तक पहुंछने मेन हम लोगों को समय लग सकता है आप उन पाकिस्तानी सेना को हैंड़ करो तब तक हम यहां से आर्मी के और जवानों को आपके लोकेशन तक भेजते हैं इतना कहकर वो दोनों अपना कॉल कट कर लेते है विने अंधा धुंद गोलिया चलाते रहता है लेकिन पाकिस्तानी सेना अब भी भारी पढ़ती जा रही थी या देख विने चिंता करने लगता है कि तभी उसे तीन भारतिय जवान दिखाई देते हैं जिसमें से एक का नाम रंजन था वो विने को पकड़कर उठाता है और उससे बोलता है उठो मेरे वीर जवान तुम इस तरह इन पाकिस्तानी सेना के आगे धीमे नहीं पढ़ सकते उसकी बात सुमकर विने को हौसला आता है और वा उठकर उन तीन जवानों के साथ लड़ने लगता है इस तरह लड़ते लड़ते विने को गोली लग जाती है गोली लगने के बावजूद विने हार नहीं मानता और वा उन तीनों के साथ Đटकर पाकिस्तानी सेनाओं का सामना करता है कुछ समय बाद पाकिस्तानी सेना कमजोर पढ़ने लगती है और पीछे हटने लग भी है विने अब अपनी आखें बंद करने ही वाला था क्योंकि वो पहले से ही काफी घायल था तभी विने उन तीन सैनिकों से बोलता है मेरे वीर जवानों तुम हो कौन? क्योंकि मैंने आज से पहले तुम लोगों को कभी यहां नहीं देखा तुम हमारी इस कैंप में हमारे साथ भी नहीं थे आखिर तुम तीनों हो कौन? उसकी बातों का जवाब देते हुए दूसरा सैनिक जिसका नाम विजय था वह बोलता है हम तीनों एक वीर जवान है और यदि हम लोगों को यह लगता है कि हमारी हिंदुस्तानी सेना को हमारी जरूरत है तब हम यहां पर या कहीं भी जरूर आते हैं जैसे आज तुम्हें हमारी जरूरत पढ़ी और हम लोग अपनी हिंदुस्तानी सेना को बचाने के लिए यहाँ पर आ गए तुम्हारी मदद के लिए यहाँ आए है तुम्हारी क्या हम अपने देश के लिए हमेशा तयार रहते हैं और हम अपने देश के लिए यहाँ आए है लेकिन मुझे तुम्हारी पहचान जानना है आखिर तुम हो कौन कहने को तो तुम खुद को एक सिपाही बता रहे हो लेकिन जब मैं तुम्हारे डिपार्ट और तुम्हारी पहचान पुछ रहा हूँ तो तुम मुझसे अपनी पहचान चुपा रहे हो ऐसा क्यों? सर मैंने आपसे कहा ना कि आपको हमारी पहचान जानने से मतलब नहीं होना चाहिए आप बस हमारा साथ दो बिने उनकी बाते सुनते सुनते बेहोश हो जाता है और कुछ समय बाद वहाँ पर इंडियन आर्मी आ जाती है जहां वो देखती है कि इंडियन आर्मी के पहले से वहां मौझूद जवान इधर उधर घायल अवस्था में पड़े हुए हैं और कुछ शहीद हो चुके हैं इस तरह वहां पहुंचें तमाम आर्मी के जवान उन सभी को उठा कर हॉस्पिटल ले जाते हैं और उन सैनिकों के बीच विने भी मौझूद था विने को जब खोश आ जाता है तब विने खड़े होकर खुद को शीशे में देखने लगता है कि तभी उसको शीशे में उन टीनों की परचाई नजर आती है यह देख वह खुद से कहता है खैर में खायल अवस्था में इन टीनों से बात तो नहीं कर सका लेकिन अब मैं इन टीनों से तसलिप पुर्वक बात करूंगा वह इतना बोली रहा था कि तभी वहां हिट राज आ जाता है और उससे बोलता है मुझे तुम पर गर्व है आखिर तुमने वो गर्व दिखाया जो आज तक किसी ने नहीं किया तुमने पाकिस्तानियों को धूल चटा दी हर जगा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा ही नाम है तो मैं तो गोल्ड मेडल मिलना चाहिए सर मैं इस मेडल का हगदार अकेला नहीं हूँ क्या मतलब मतलब ये कि मैं अकेले नहीं लड़ा था बलकि मेरे साथ और तीन जवान थे उन्होंने मुझसे कहा कि जब इंडिन आर्मी को हमारी जरूरत होगी हम हमेशा साथ निभाएंगी विने तुम रेस्ट करो लगता है तुम्हें गहरा सदमा लगा है लेकिन सर राज कुछ नहीं सुनता जिसके बाद विने चिपचाप अपने बेड़ पर लेट जाता है और उस रात के बारे में सोचने लगता है जिसराथ उसके साथ सिना के वो तीन जवान लड़ाई लड़ रहे थे इस तरह अब दिन गुजरते गए और विने बिलकुल ठीक हो चुका था लेकिन उसके मन में ये ख्याल हमेशा चलता था कि आखिर उस दिन वो तीन जवान कौन थे विने के मन में ये खायल चली रहा था कि तभी विने के पास फोन आता है और उसका हेट राज बोलता है विने हमने सुना है कि कश्मीर पर आतंकियों ने घुस पैट कर दी है हम लोगों को तुम्हारी जरूरत है इसलिए तुम कल सुबह तुरंत यहां पर आ जाना जी सर विने अब अगली सुबह कश्मीर निकल जाता है जहां उसे मालूम चलता है कि उसे रात के समय सुरंग के रास्ते पाकिस्तानी घुस पैटियों के अड़े को तबाह करना है यह सुनकर विने मन ही मन सोचता है और खुद से कहता है मुझे तो इस कश्मीरी सुरंग के बारे में कुछ भी नहीं पता और यह सुरंग कहां चाती है और कहां नहीं ये भी नहीं मालूम आखिर में कुछ जवानों के साथ इस बंद पड़ी सुरंग में कैसे घुस पैटियों के अड़े को तबाह करूंगा विने ये सब खुद से बोल ही रहा था कि तभी वहां तीन जवान एक बार और आजाते हैं और उससे बोलते हैं गुड इवनिंग कैप्टन विने उन तीनों को देख विकरम अब चौड़े से खड़े हो जाता है और सल्यूट करते हुए उनसे सवाल करता है गुड इवनिंग सर जैहिंद मुझे आपसे सवाल करना था हाँ बोलो न अगर तुम्हें क्या पोछना है सर आप तीनों हो कौन जब मैं आपका नाम ले रहा था तो आप उस समय वहां पर क्यों नहीं थे मैं इस सब का क्रिडिट अकेला नहीं लेना चाता क्योंकि मुझे पता है कि इस लड़ाई के पीछे मैं अकेला नहीं हूँ उसकी बात सुनकर विजय बोलता है फिलहाल अभी ये सब बात करने का समय नहीं है तुम यहां पर जिस काम के लिए आय हो ना तुम उस काम को पूरा करो और जैसे ही वो काम समाप्त होगा वैसे ही हम तुम्हें अपनी सच्चाई जरूर बताएंगे विने उस वीर की बात से सहमत होता है और सुरंग के रस्टे होते हुए घुस पैठियों के अड़े तक पहुँच जाता है वहाँ तीनों विने से कहते हैं विने तुम इसी सुरंग में रहो यदि हमें तुम्हारी जरूर पड़ी तो हम तुम्हें जरूर बुलाएंगे पर गोलिया चलाने लगते हैं लेकिन उन आतंक वादियों की एक भी गोली उन तीनों का कुछ नहीं बिगाड़ पाती वह गोली उनके सीने को चीर कर बाहर निकल जाती है या देखकर विने एकदम आश्यर चकित हो जाता है तभी वह तीनों बारूत निकालते हैं और आतंकियों को एक पल में तबाह कर देते हैं और वापस विने के पास आते हैं उन्हें देख अब विने बोलता है आखिर आप लोग हो कौन? उन आतंकियोंने तो आप कोई इतनी गोलिया मारी? अगर आपकी जगा कोई और इंसान होता तो वो तो गोलियों से छनली छनली हो जाता मैं इतना तो समझ चुका हूँ कि आप सब कोई मामूली इंसान तो नहीं है इसलिए आप सब मुझे अपना सच बता दो हाँ हम कोई मामूली इंसान तो नहीं है हम भूतिया तीन सैनिक है हम पॉडर पर लड़ते लड़ते शहीद हो गए लेकिन हमारे मन में जो देश के प्रती देश भक्ती थी वह आज तक जिन्दा है इसलिए हम तीनों शहीद होने के बावजूद अपने देश की सिवा कर रहे हैं हम लोग शहीद हो गए हैं लेकिन हम लोग उन्ने कसम खाई थी कि जब भी हमारे देश को हमारी जरूरत बढ़ेगी हम तब तब देश की सिवा करने के लिए जरूर आएंगे और जैसे हमारे मन म में देश भक्ति है उसी की कौपी तुम हो इसलिए हम तुम्हारा साथ हमेशा देते हैं उनकी देश भक्ति को देख विनय उन्हें गर्व से सेल्यूट करता है जिसके बार विनय अपने घर वापस चला जाता है और जब विनय को सेकंड गोल्ड मेडल मिल रहा था तभी वह उ झाल ऑज हमेशा ने तुम हो जएा हमेशा साथ हो जिसके की दीज़ को बिससे हैं जाता है और जा झाल लापस अज़िए खगवां पिर से विनय मेडल मिल विनयों दो विनय भाच्ति करता हैं ने बार जार गगुम्हारा